नमस्कार, मैं हूं आपके साथ काजोल नारायण और बहुत स्वागत है आपका भारत एट नाइन में। और ये है भारत एट नाइन का तीसरा एपिसोड और इस तीसरे एपिसोड में पिछले दो एपिसोड को हम एनालाइज करेंगे और उसी के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहला एपिसोड जो था वो उत्तरकाशी पे था। उत्तरकाशी पे जिस तरह से ravishkumar ने टारगेट किया इस पूरे मामले को, उसको हमने एनालाइज किया, क्या सच्चाई थी और किस तरह से यहाँ पर तमाम जो रेस्क्यू अभियान चला था, तमाम टीमों ने कैसे काम किया, उसका जिक्र हमने किया। पहले वीडियो पर आपने हमें खूब प्यार दिया, बहुत सारे कमेंट्स भी आए, कुछ नेगेटिव भी आए, कुछ पॉजिटिव भी आए, लेकिन इससे हमारा हौसला बढ़ा है। और इसी कड़ी में हमने दूसरा एपिसोड जो बनाया था वो भी ravishkumar की दो वीडियो पे था। एक जो पनौती गांव ढूंढ लाए थे सीधे नेपाल से जाकर, दूसरा जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तेजस की उड़ान भरी थी। इन दोनों ही वीडियो को आपने खूब पसंद किया। आप सभी का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और आज हम एक बार फिर से एक और वीडियो का जिक्र करने जा रहे हैं। वो वीडियो भी उत्तरकाशी पे है। उत्तरकाशी मामले से जुड़े ऐसे ही और मामलों पर है। बात पहाड़ों की हो रही है, हिमालय की हो रही है, क्योंकि देखिए हमारा मकसद है पत्रकारिता को पारदर्शिता के साथ रखना, सिर्फ एक तबके की बात ना करना। अगर सरकार गलत कर रही है या सरकार के कुछ फैसले गलत हैं तो हम उसका पुरजोर विरोध करते हैं, लेकिन अगर सरकार ने सही फैसले लिए हैं तो हम सरकार के साथ भी खड़े रहते हैं। लेकिन कुछ पत्रकार अभी भी लगातार सिर्फ और सिर्फ मोदी को टारगेट कर रहे हैं। लेकिन आज कुछ पॉजिटिविटी नजर आई है। ravishkumar.official एक वीडियो डाला गया, वीडियो था हिमालय पे कि उत्तरकाशी जैसे बहुत सारे मामले पहले सामने आ चुके हैं, लेकिन हिमालय कहीं ना कहीं खत्म होता जा रहा है, क्या हिमालय बचा है? इस पर उन्होंने करीब तेईस मिनट का वीडियो डाला है। वीडियो मैंने पूरा सुना, देखा, एनालिस किया। वाकई उन्होंने बहुत अच्छी बातें रखी हैं। ये हमें समझना होगा, सरकार को भी समझना होगा, कार्यदायी संस्थाओं को भी समझना होगा। यहाँ पर उन्होंने टारगेट तो किया सरकार को, लेकिन जो उन्होंने मामलों का और जिस तरह से उन्होंने आंकड़ों का जिक्र किया वो वाकई अच्छा था। और इसलिए मैं ravishkumar की काफ़ी तारीफ भी करती हूँ, क्योंकि पत्रकारिता के जगत को उन्होंने इतना समय दिया है, लेकिन उन्होंने पॉजिटिव बोला तो बहुत अच्छा लगा कि हाँ, उन्होंने यहाँ पर पारदर्शिता दिखाई है कि एक सही पत्रकारिता कैसी होनी चाहिए। उन्होंने एक एक मुद्दे का जिक्र किया कि कैसे इन परियोजनाओं के तहत पहाड़ों को पूरी तरह से खोखला किया जा रहा है, इसकी जांच होनी चाहिए। उन्होंने जियोलॉजिकल तरीके से और कहीं ना कहीं ज्योग्राफिकली भी पूरी तरह से उन्होंने समझाया है, एनालिस किया है, पॉइंट टू पॉइंट बात की है, साथ ही साथ ये समझाने की कोशिश की है कि परियोजनाओं पर रोक लगाने की बात कोई नहीं कर रहा है, लेकिन परियोजना कहाँ होनी चाहिए, क्या वो पहाड़ डेंजर, डेंजर जोन में तो नहीं है, क्या वो कच्चे पहाड़ है, क्या वो नए पहाड़ है, इसको एनालिस करना होगा भूवैज्ञानिकों को। साथ ही साथ जो कार्यदायी संस्था है जिनको ये ठेका दिया जाता है उनकी भी जांच हर कदम पर करनी होगी। साथ ही साथ जो वहाँ के स्थानीय लोग हैं उनसे भी वहाँ के बारे में जानना होगा कि वहाँ की मिट्टी कैसी है, वहाँ का पहाड़ कैसा है, वहाँ का क्लाइमेट कैसा है। जो वहाँ रहते हैं वो बेहतर तरीके से बता सकते हैं। तो हो सकता है कि ऐसे हादसे ना हो। ऑपरेशन तो सक्सेसफुल हुआ, बहुत सारे लोगों की बात हुई, लेकिन आगे ऐसा मामला सामने ना आए, आ, आगे ऐसा हादसा ना हो, इस वजह से ये वीडियो मुझे बहुत अच्छा लगा है। उम्मीद है कि आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगा होगा। लेकिन हो सकता है कि हमने जब इस पूरे मामले को उठाया और दिखाया कि आपने उत्तरकाशी पर जिस तरह से नेगेटिविटी दिखाई थी, नकारात्मकता के साथ आपने कहीं ना कहीं सरकार को दिखाने की कोशिश की थी, हो सकता है कि इससे ravishkumar पर कुछ असर पड़ा हो और यही वजह है कि एक अगला वीडियो जो आता है उनका पॉजिटिव आता है। तो उसके लिए बहुत बहुत साधुवाद ravishkumar जी को। लेकिन अब सवाल ये है कि यहाँ बातें तो हो रही हैं, अगर इस वीडियो को आप देखेंगे और जितना हमने एनालिस किया है तो इस वीडियो में उन्होंने एक और परिचय दिया है कि हाँ वो सही पत्रकारिता कर रहे हैं, सटीक पत्रकारिता कर रहे हैं, कि उन्होंने ये बोला। और ये सवाल बनता भी है कि जिस केदारनाथ त्रासदी को इतने साल बीत चुके हैं और जिस केदारनाथ त्रासदी में इतने सारे लोगों की जान चली गई थी, वो केदारनाथ अब भी वहां पर सिर्फ और सिर्फ नेताओं का फोटो सेशन की जगह रह गया है। राहुल गांधी भी जाते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जाते हैं, लेकिन उस त्रासदी पर कोई बात नहीं करता है। शायद वो भूल गए हैं इस त्रासदी के बारे में और यही वजह है कि इस पर अभी भी सही तरीके से काम नहीं हो रहा है। अब आ जाते हैं आगे बढ़ते हुए कि उन्होंने कुछ और मुद्दों पर भी बात की, चाहे वो चुनाव के मुद्दे हों, चाहे वो उन्होंने किसानों के मुद्दे पर बात की है। अब क्योंकि चुनावी माहौल है तो चुनाव से इसे ज़रा सा जोड़ लेते हैं। देखिए यहाँ पर जिस तरह से ravishkumar ने बात की कि उत्तरकाशी मामले में सब कोई होड़ ले रहा है, सबका नाम होना ज़रूरी भी है, सबने मेहनत भी की थी, लेकिन सिर्फ एक दो के नाम होना सही नहीं है, ये बात भी ठीक है। अब चुनावी लिहाज से कितना सफल रहेगा, क्योंकि देखिए अब 2024 में लोकसभा चुनाव होने हैं, अभी फिलहाल 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं, 3 दिसंबर को नतीजे भी आ जाएंगे, एग्जिट पोल्स आ चुके हैं और ravishkumar के कुछ मित्र हैं, उन्होंने भी वीडियोस डाली है एग्जिट पोल्स को लेकर और बीजेपी और कांग्रेस की सीटों को लेकर भी। abhisarsharma की मैं बात कर रही हूं, उन्होंने एग्जिट पोल पर भी कहीं ना कहीं सवाल खड़े कर दिए हैं दूसरे चैनल्स के। बड़े-बड़े चैनल्स को उन्होंने एनालिस्ट किया है और कहा है कि ये सिर्फ एक खेल है, चैनल जो है अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए खेल खेलते हैं एग्जिट पोल्स का, असल में एग्जिट पोल्स होते ही नहीं हैं। आप किस बेसिस पर एनालिस्ट करते हैं और किस बेसिस पर आप एग्जिट पोल्स लेकर आते हैं। अगर मैं बात करूं पत्रकारिता की, तो जब आप ग्राउंड जीरो पर उतरते हैं, लोगों से पूछते हैं कि किसकी सरकार बन रही है, आपको किसका काम अच्छा लगा है, क्या आप सरकार रिपीट करना चाहते हैं या फिर आप दूसरा विकल्प चुनना चाहते हैं, तो उससे कहीं ना कहीं आप आइडिया लगा लेते हैं कि हाँ, यहाँ पर इस बार किसको ज़्यादा बहुमत मिलने वाला है, किसको यहाँ पर किसकी सरकार बनने वाली है। लेकिन अब इसमें भी नेगेटिविटी abhisarsharma ने ढूंढ ली है। चुनाव आयोग पर उन्होंने सवाल उठा दिए। उनका कहना है कि चुनाव आयोग जो है वो अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पीछे पीछे घूम रहा है, क्योंकि एग्जिट पोल कल शाम को सभी चैनल्स ने दिखा दिए थे। अब बात इसलिए उठी है क्योंकि 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं, सिर्फ एक राज्य में बीजेपी बहुमत दिखा रही है एग्जिट पोल्स में, और वो है मध्य प्रदेश, शिवराज सिंह चौहान। छत्तीसगढ़ में क्लियर कट कांग्रेस को जिता रहे हैं सभी चैनल एग्जिट पोल्स में। खैर वो तो 3 तारीख को नतीजे आएंगे तभी पता चल पाएगा। अभी कुछ भी मैं अगर बोल दूं तो ये बहुत जल्दबाजी होगी, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। वोटों का हेरफेर और जब काउंटिंग शुरू होगी तो हो सकता है कि किसी को ज़्यादा मिले, किसी को कम मिले, ये तो एग्जिट पोल्स है। राजस्थान में भी अभी क्लियर नहीं है, मध्य प्रदेश में क्लियर बीजेपी है, राजस्थान में कांग्रेस ऊपर नीचे हो रही है, लेकिन छत्तीसगढ़ और तेलंगाना ये दो राज्य ऐसे हैं जहां पर क्लियर कट कांग्रेस की जीत दिखाई जा रही है। वहीं मिजोरम की हम बात करें तो मिजोरम में भी कांग्रेस को बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। तो abhisarsharma का कहना है कि इससे बीजेपी कहीं ना कहीं घबरा गई है और चुनाव आयोग को अब काम पर लगा दिया है। और ठीक है, कांग्रेस जीत रही है, बीजेपी जीत रही है, कर्नाटक भी जीती, हिमाचल भी जीती, कुछ ऐसा नजर नहीं आया कि हाँ चुनाव आयोग ने कुछ ऐसा किया हो या कुछ भी। आरोप देखिए कोई भी लगा सकते हैं, कभी तो ईडी पर भी आरोप लगाते हैं, कभी चुनाव आयोग पर भी आप आरोप लगाते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जरूरी नहीं है कि अगर बीजेपी अपनी सरकार नहीं बना रही है तो बीजेपी कुछ ऐसा करे।
लोकसभा चुनाव 2024 नजदीक है, तो ऐसे में चुनाव आयोग पर पूरे भरोसे के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं और होना भी चाहिए, क्योंकि चुनाव आयोग पर विश्वास इसलिए है क्योंकि चुनाव जब होते हैं तो आचार संहिता से लेकर चुनाव के आखिरी तक चुनाव आयोग पर पूरा भरोसा होता है। अब ये बात हो गई चुनावों की। इसके अलावा जो मैं पांच राज्यों का जिक्र कर रही हूं कि पांच राज्यों में से सिर्फ एक में बीजेपी को बहुमत मिल रहा है, उससे कहीं ना कहीं abhisarsharma का कहना है कि बीजेपी बेचैन हो उठी है, बीजेपी कुछ भी कर सकती है, बीजेपी कुछ भी हेरफेर कर सकती है। अरे रुक जाइए सर, रुक जाइए, अभी अभी तो काउंटिंग भी नहीं हुई है, मतगणना का दिन तो आने दीजिए, मतगणना तो होने दीजिए, या उससे पहले ही आप शुरू हो जाएंगे। अच्छी बात है अगर सत्ता पलट हो रही है, इसका मतलब कि कार्यकाल जो पांच साल का रहा वो लोगों ने नकार दिया। अगर सरकार रिपीट हो रही है तो इसका मतलब कि अच्छा रहा। अगर मध्य प्रदेश की हम बात करें, क्योंकि कांग्रेस की सबसे ज्यादा नजर मध्य प्रदेश पे थी, मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा चुनावी रैलियां की गई, लेकिन मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान रिपीट कर सकते हैं, ऐसा क्लियर कट नजर आ रहा है। हो सकता है कि महिलाओं पर जो फोकस किया गया, महिला वोटर्स क्या कुछ कर सकती हैं, महिला जो एक पूरी तरीके से दरकिनार कर दी गई थी, लाडली यो, योजना, लाडली बहन योजना, इससे कहीं ना कहीं फायदा शिवराज सिंह चौहान को हो रहा है। तो ये पूरा क्रेडिट अगर भाजपा जीतती है मध्य प्रदेश में तो पूरा क्रेडिट शिवराज सिंह चौहान को जाता है। अब बात कर लीजिए छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल की वापसी कहीं ना कहीं नजर आ रही है, लेकिन कुछ ऐसी सीटें हैं जिस पर बहुत मुश्किल हो सकता है, वहां शायद भूपेश बघेल कमबैक ना कर पाए। राजस्थान की हम बात कर लें तो राजस्थान में अशोक गहलोत अपने आप को जादूगर मानते हैं और वो जादू कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन वो मैजिक नजर नहीं आ रहा है जो मोदी मैजिक नजर आता है लोकसभा चुनाव में। वो मैजिक नहीं है, कुछ मार्जिन है, कुछ अंतर है, ज्यादा अंतर नहीं है, क्योंकि यहां पर एग्जिट पोल्स में बहुत कम अंतर नजर आ रहा है। जब काउंटिंग होगी हो सकता है कि अंतर बढ़ भी जाए, अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं तेलंगाना की, तो वहां पर बहुत बड़ा उलटफेर है। अब कांग्रेस इसे पॉजिटिव तरीके से देख रही है। कांग्रेस का कहना है कि तेलंगाना में हम केसीआर को पूरी तरह से हरा रहे हैं। अब वहां पर अगर सत्ता पलट हो रहा है तो कहीं ना कहीं इसका असर लोकसभा चुनाव में पड़ सकता है। लेकिन इस चीज को इस तरीके से दिखाना कि बीजेपी बेचैन हो गई है या चुनाव आयोग के जो अधिकारी हैं वो कहीं ना कहीं बीजेपी कार्यालय जा रहे हैं, बीजेपी दफ्तरों से फोन आ रहे हैं, ये इसमें कोई भी सच्चाई नहीं, क्योंकि आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है। आरोप लगाना आसान है, लेकिन एविडेंस के बिना, प्रूफ के बिना आरोप लगाना गलत है। तो abhisarsharma हो, अजीत अंजुम हो या ravishkumar हो, ravishkumar की तारीफ देखिए, हम ये नहीं कह रहे कि हम आपको टारगेट कर रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं, लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक ही धुन में आगे बढ़ते रहेंगे और जनता के सामने सिर्फ एक ही तस्वीर रखेंगे तो हम आएंगे और उसकी दूसरी तस्वीर भी आपको दिखाएंगे, जनता को दिखाएंगे बिल्कुल, और आपको भी दिखाएंगे, क्योंकि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं और ये कोई भी जानता है। जो अगर राजनीति की समझ रखता है तो वो भी बहुत बेहतर तरीके से जानता होगा। और दूसरी बात यह है कि जहां आप लोग सही बोलेंगे हम आपको पूरी तरह से सपोर्ट करेंगे, जैसा कि हमने किया ravishkumar जी को, उन्होंने अच्छा बोला, सही बोला, तो हमने बहुत अच्छे तरीके से उनका सपोर्ट भी किया और उनकी तारीफ भी की है और मैं कर भी रही हूँ। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ आप नफरत फैलाने की कोशिश करेंगे तो हम आगे ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे। तो आज के भारत एट 9 एपिसोड 3 में इतना ही। कल फिर लौटेंगे, किसी और मुद्दे पर बात होगी और किसी और मुद्दे पर चर्चा होगी, एनालिस करेंगे, कुछ और चीज़ों को देखेंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ पारदर्शिता सामने रखना है। तो बने रहिए News World India के साथ।